है नाखून के ऊपर पढ़ते हैं। हम्म। नाखून के ऊपर उसके गुण और दोषों के बारे में। देखो, ये अभी जो हम लोग ना पहला पाँच या छह क्लासेस हमारे ऐसे होंगे ना, सिर्फ़ हाथ के स्ट्रक्चर्स को समझने का है, ठीक है? और ये सिर्फ़ आपके लिए ज़रूरी इसलिए है कि अगले जिसका आप हाथ देख रहे हैं उसको अंडरस्टैंड करना, वो इंसान का नेचर क्या है, ये आपको बोलना नहीं है उनको। जब आप प्रोफेशनली हाथ देखना स्टार्ट करेंगे तो वहाँ पर आपको सिर्फ़ उस इंसान को समझने के लिए स्ट्रक्चर समझना ज़रूरी है। मेन मजा आपको आएगा रेखाओं में कि एग्जैक्टली उससे, क्योंकि उससे प्रेडिक्शन ज़्यादा सही होता है। और अभी जो चार पाँच क्लास ऐसे होंगे ना सिर्फ़ स्ट्रक्चर को समझने के लिए, ये कभी भी आपको अपने कस्टमर्स के साथ डील नहीं करना कि आपका नेचर ये है वो, वैसा नहीं बोलना, अभी आप खुद के समझ के लिए ये है। तो सबसे पहले लिखो, अगर नाखून पीलापन लिए हुए है, येलोइश दिखे नाखून का कलर, ये बड़ा सिंपल लॉजिक है, सबको पता होता है कि पीला अगर रहे तो बॉडी में हीमोग्लोबिन की कमी होती है, ठीक है। तो लिखना ऐसा कि ऐसे लोग थोड़े से मूडी होते हैं, ठीक है। हीमोग्लोबिन की कमी होने की वजह से इनका जो मूड है ना हमेशा थोड़ा स्विंग वाला होता है और थोड़ा सा फिजिकली वीक भी होते हैं। Mood swing, weak body structure. इनका सिंपल, इनको सिंपल रेमेडी यही देना है कि आप अच्छा खाना खाओ, मतलब न्यूट्रिशन वाला खाना खाओ, ये पीलापन हट जाएगा। Normally
Sir weak, sorry sir, weak body structure कि big body structure?
yes, नहीं Weak, weak, Hmm, W A के वीक,
Weak, okay sir.
नाखून येलो कलर होने से ना सर?
यस। उनके बहुत ही सिंपल है, सबको पता है ये होता है, क्योंकि अब बॉडी में जब न्यूट्रिशन नहीं पहुँच रहा तभी उनको ये पीलापन आता है, ठीक है। और एक तरह से कह सकते हैं उनका लीवर रिलेटेड इश्यूज भी रहता है, मतलब उनका बृहस्पति जो है वो गड़बड़ है। नाखून का जो ऊपर वाला शेप होता है ना, अगर आप देखो कई कई नाखूनों को का शेप जो है ना बहुत बिगड़ा हुआ रहता है, डिफरेंट डिफरेंट, मतलब कि वेव टाइप बना रहता है, या फिर आ, उसका जो क्या कहते हैं क्वालिटी थोड़ा सा बैड होता है, अच्छा अच्छी क्वालिटी का नाखून नहीं होता, और थोड़ा सफेद वाला रहे, सफेद या थोड़ा सा डार्किश इफेक्ट रहे, तो ऐसे लोग लोगों का जो मेंटालिटी होता है ना बहुत संकीर्ण, मतलब छोटे मन वाले होते हैं, they are very narrow minded. नाखून का कलर अगर white, Chetna ji mic on करके बोलिए क्या बोलना चाह रही है।
<laughs> नहीं तो मुझे ऐसे ऐसे लग रहा है सिर्फ लिप्स लिपसिंग हो रहा है।
नहीं सर, मैं भी वाइट ही बोल रही थी।
अच्छा अच्छा, हाँ, वाइट, वाइट कलर रहे तो कुछ हद तक इसको कहेंगे थोड़ा सा डेफिशिएंसी ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। ये first stage of deficiency of oxygen. और जो फाइनल स्टेज होता है, मतलब कि जिनके बॉडी में एकदम ही ऑक्सीजन कमी होती है ना, तो उनका नाखून का रंग नीला पड़ता है। नाखून और होंठ, ये दोनों का रंग नीला पड़ जाता है अगर बॉडी में ऑक्सीजन की कमी है तो। तो सबसे पहले ये, अ, जो सफेद रंग होने की वजह से इनका, इनका जो सोचने का पैटर्न है ना, बहुत सीमित है, लिमिटेड उसमें चलते हैं वो, उनकी सोच बहुत लिमिटेड होती है। नाखून अगर स्मूथ चिकना रहे, शाइनी रहे और, अ, नाखून की चौड़ाई अच्छी रहे, मतलब दिखने में सुंदर हो, तो ऐसे लोग बैलेंस्ड होते हैं, they are rich और हर चीज में सही डिसीजन ले सकते हैं, मतलब बहुत धीर स्थिर शांत स्वभाव के। नाखून का रंग अगर, अ, कॉपर कलर का रहे, ना तो बहुत रेडिश और ना ही बहुत ज्यादा वाइट, कॉपर कलर, तो ऐसे लोग चतुर यानी क्लेवर।
सर ये पीले नेल्स में नहीं आया, जो नेल्स हम पीले बोलते हैं, उससे भी गाढ़ा हो गया मतलब।
नहीं, हाँ, ये उससे बहुत ज्यादा गाढ़ा, पीला वाला तो पूरा येलोइश दिखेगा। जो, अ, कॉपर कलर वाला होता है ना, उस, उसके बॉडी के अंदर कैसा रहता है ना, ब्लड फ्लो बहुत अच्छा होता है, ठीक है।
ओके सर। जी। Okay sir.
और एक आता है रेडिश, रेडिश वाला थोड़ा सा मंगल इफेक्ट आ जाता है, कॉपर वाला आता है ना, मंगल, केतु और, अ, शनि, ये तीनों का इफेक्ट आता है, तभी they are very more, more clever, more practical. ऐसे लोग कूटनीति जानते हैं, यानी डिप्लोमेसी जानते हैं, they are very diplomat. ये आपको चेक करना है, अगर यही पर, यही जब तक आप नहीं, मतलब प्रैक्टिकली हाथ बहुत सारे नहीं देखोगे ना खुद से, क्योंकि स्व अध्याय सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं तो लेक्चर देके आपको बता दूँगा, लेकिन जब तक आप हाथ सामने से देखेंगे नहीं, टच नहीं करेंगे, फील नहीं करेंगे, तब तक वो नहीं आएगा। और सबसे मजे वाली बात यह है पामिस्ट्री के अंदर दो चीजें बहुत ज्यादा ध्यान देने वाली होती है। जब सामने से कोई आपका हाथ इस तरह से दिखा रहा है आपको, तो आप ना डायरेक्टली उसको टच मत करना, किसी का भी हाथ, ठीक है। हाथ में कुछ स्टिक या पेन रखना,
इसको जरा जान दो तब तक इसका।
ठीक है, स्टिक या पेन रखना। उससे पहले हाथ को टटोल लेना, टटोलना मतलब ऐसे दबा के देखना कितना सॉफ्ट है कितना हार्ड है, ठीक है। जो लोग सॉफ्ट स्किन वाले होंगे ना, उनका हाथ पकड़ सकते हो आप, because they are very sensitive और उनके साथ आप कनेक्ट हो रहे हैं अच्छे से। और जिनका हार्ड होता बहुत ज्यादा स्किन, उनको जल्दी हाथ मत लगाना, देखना, चेक करना, फिर आपको थोड़ा समझ के फिर उसका उनके बॉडी को टच करना। क्योंकि जब भी हम किसी के संपर्क में आते हैं ना, वी आर कनेक्टेड बहुत भयंकर तरीके से। अगर आप जैसे मेडिटेशन करेंगे तो आप अगले को समझ पाते हैं कि जिसके साथ आप कनेक्टेड होते हैं ना, एनर्जी बड़ाक से आ जाती है हमारे पास और हमारा इंट्यूशन बोलने लग जाता है। आप मुंह से भले ही ना बोले लेकिन दिमाग आपका चलने लग जाता है। ये एस्ट्रोलॉजर्स में और हीलर्स में एक बहुत स्ट्रांग, समझ लीजिए कि ये बाय बर्थ हो या लोग इंट्यूशन अपना प्रैक्टिस करके और स्ट्रांग बनाए तो ये वाला आ जाएगा। इसलिए जब भी किसी को टच करना है, जो जिनका स्किन सॉफ्ट है उनको आप जल्दी टच कर सकते हैं बिकॉज दे आर स्मूथ. उसके साथ उनके ओरा में आप जल्दी कोप अप हो जाएंगे। लेकिन जिनका हार्ड स्किन है ना, दे आर वेरी टफ, वो जल्, जल्दी ओपन होना नहीं चाहेंगे, वो आपकी आपका टेस्ट लेना चाहेंगे। तो जब कोई अग, अगले से आपका सामने से टेस्ट ले रहा है ना, तो एग्जैक्टली जो इंट्यूशन में आना है उसी को बोल देना है, फोर्स नहीं करना है दिमाग में, ठीक है। अगर अगर आप कुछ अपना लॉजिक लगा रहे हैं ना, इसका मतलब आप उसको ठीक से जज नहीं कर पा रहे हैं। तो हार्ड स्किन वाले को जज करने के लिए बस जो ऑटोमेटिकली ब्रेन से बैक ऑफ द माइंड कुछ आ रहा है तो उसको बोल देना चाहिए, ठीक है।